Hello friends, welcome and welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हिंदी व्याकरण के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो टॉपिक आप देख सकते हैं, टॉपिक है आपका श्लेष अलंकार। तो श्लेष अलंकार की परिभाषा कैसे देनी है, उदाहरण कैसे देना है, स्पष्टीकरण कैसे दे पाएंगे, सब कुछ वीडियो में बताएंगे। तो अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिले। ठीक है, तो पेपर में किस प्रकार पूछता है, पेपर में पूछता है श्लेष अलंकार की लक्षण बताइए, या पूछ लेता है श्लेष अलंकार की परिभाषा और उदाहरण बताइए। तो अगर लक्षण पूछता है तो लक्षण में आपको क्या करना होगा, परिभाषा बताना होगा, उदाहरण बताना होगा, स्पष्टीकरण। काफी लोग कहते हैं स्पष्टीकरण की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन जितना अच्छा आप इंप्रेशन डालेंगे, जितना अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे, उतने अच्छे ही आपको मार्क्स मिलेंगे। नहीं तो 5 में से 4-3 तो सबको मिलते हैं, लेकिन 5 में 5 कवर करना है ना। तो करना क्या होगा, परिभाषा देनी होगी। आज की जो हमारी परिभाषा है, गद्य और पद्य दो रूपों में है। ये कैसे, पद्य यानी एक दोहे के रूप में पूरी डेफिनेशन है श्लेष अलंकार की, और गद्य रूप में उसी का सार है। ठीक है, और आज का जो उदाहरण है उसको हम क्या करेंगे, शब्दों के माध्यम से पहचानेंगे कि यहाँ पे श्लेष अलंकार है कि नहीं। ठीक है, कभी कभी क्या होता है, उदाहरण दे देता है और पूछ लेता है कि बताइए इसमें कौन सा अलंकार है। तो सब कुछ बताएंगे, श्लेष अलंकार तो आपको क्लियर ही हो जाएगा। और स्पष्टीकरण में हम क्या करेंगे, निष्कर्ष के आधार पर पुष्टि करेंगे। परिभाषा और उदाहरण से जो निष्कर्ष निकल के आएगा उसी के आधार पर कह देंगे श्लेष अलंकार है। तो परिभाषा देख लीजिए पद्य वाली, जहां एक ही शब्द, जहां एक ही शब्द जो आए एक ही बार, जहां एक ही शब्द जो आए एक ही बार किंतु अनेकों अर्थ दे, वहां श्लेषालंकार। तो कहने का मतलब क्या है, देख सकते हैं कि जो पद्य है वो एक शब्द है, एक ही शब्द है ना। अब मान लीजिए इस कह दिया जाए कि इसके 2-3 अर्थ निकल रहे हैं, ठीक है, तो वही बात यहाँ पे हो रही है। श्लेष अलंकार ऐसा ही होता है, शब्द एक होता है और उसके जो अर्थ निकलते हैं 2-3 निकलते हैं। जैसे ये शब्द है, यहाँ पे एक ही बार यूज हुआ है ना, अब कह दिया जाए कि इसके 2-3 अर्थ निकल रहे हैं, मान लिया जाए इसके 2-3 अर्थ निकल रहे हैं, तो क्या कहेंगे हम, श्लेष अलंकार है। और उस पे क्या होता है, यमक और श्लेष में काफी टाइम लोग कंफ्यूज रहते हैं। ठीक है, तो यमक में क्या होता है, जैसे शब्द यहाँ पे एक बार है और 2-3 जगह और शब्द आ जाए और उसके अलग अलग अर्थ हर जगह के हिसाब से निकले, तो वहां यमक अलंकार। और श्लेष में क्या होता है, शब्द एक ही होता है और उसके 2-3 अर्थ निकलते हैं। ठीक है, तो वहां पे श्लेष अलंकार होता है। तो देखिए गद्य वाला इसी का रूप है, देख सकते हैं आप, जहां पर काव्य साहित्य में एक ही शब्द के कई अर्थ निकले, जहां पर काव्य साहित्य, मान लीजिए कोई कविता दिया है, उदाहरण दिया है दोहा, ठीक है, तो वहां पर क्या हो, एक ही शब्द आ जाए और उसके हर चीज के लिए अलग अलग अर्थ निकले, तो वहां पे क्या होगा, श्लेष अलंकार। जहां पर काव्य साहित्य में एक ही शब्द के कई अर्थ निकलते हैं, जहां पर काव्य साहित्य में एक ही शब्द के कई अर्थ निकले, अर्थात क्या कह सकते हैं हम, जहां काव्य साहित्य में एक शब्द के कई अर्थ निकले, अर्थात वो शब्द आए तो एक ही बार परंतु उसके भिन्न भिन्न अर्थ निकले, कई अर्थ निकले, 2 से 3 अर्थ निकले, वहां पे क्या होता है, श्लेष अलंकार। हो सकता है अभी आपको परिभाषा ना समझ में आई हो, ठीक है, तो उदाहरण में आपको ऐसा समझाएंगे कि आपको बिल्कुल दिमाग में घुस जाएगा, ठीक। तो ये दो डेफिनेशन थी पद्य और गद्य के रूप में। जितना अच्छा आप लिखने की कोशिश करेंगे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको, ठीक है। तो उदाहरण देख लीजिए। उदाहरण है इसका, चरण धरत चिंता करत। चरण धरते ही एक कोई व्यक्ति है जो चरण धरते ही चिंता कर, चितवत चारों ओर, चारों तरफ देख रहा, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, कवि व्यभिचारी चोर, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। चरण धरत चिंता करत चितवत चारों ओर, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो यहाँ पे जो सुबरन है, ये जो सुबरन है इसके तीन अर्थ हैं। कैसे तीन अर्थ हैं? यहाँ पे जो कवि है, कवि के लिए सुबरन क्या है, एक अक्षर है, सुनहरा सुंदर अक्षर। और व्यभिचारी के लिए सुबरन क्या है, सुंदर स्त्री है। और चोर के लिए सुबरन क्या है, स्वर्ण है। तो अगर कवि कहीं पे जाता है किसी महफिल में तो क्या करता है, जैसे ही पैर रखता है चरण धरत तो चिंता करता, उसके मन में चिंता रहती है, वो अपने लिए अच्छा ढूंढता है क्योंकि उसको कविता रचनी होती है, चारों तरफ ढूंढता रहता है उन्हीं अक्षरों को। और व्यभिचारी व्यक्ति जब जाता है तो वो जैसे ही अपने पैरों को किसी महफिल में रखता है तो वो इसी चिंता में रहता है कि उसको कोई भी सुंदर स्त्री दिख जाए, ठीक है। और जो चोर होता है वो जब किसी महफिल में जाता है तो वो क्या करता है, इसी चिंता में रहता है, चारों तरफ देखता है कि शायद उसको स्वर्ण मिल जाए, चोरी कर ले वो, ठीक है। तो हर चीज के सुबरन के यहाँ पे तीन अर्थ हैं। कवि के लिए सुंदर अक्षर है, व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री है और चोर के लिए स्वर्ण। एक शब्द है उसके तीन अर्थ हैं, है ना। तो हम क्या कहेंगे, यहाँ पे श्लेष अलंकार है। लेकिन ये तो हमें पता चला ना कि यहाँ पे श्लेष अलंकार है। एग्जामिनर को कैसे समझाएंगे? एग्जामिनर को हर एक चीज समझानी पड़ेगी, ठीक है। जितना अच्छा लिखेंगे उतने अच्छे नंबर आपको मिलेंगे। स्पष्टीकरण में जैसे मैथ में नहीं होता, सिद्ध कीजिए कि ये क्वेश्चन ऐसा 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 है, तो वैसा ही यहाँ पे करना है, सिद्ध करना है पूरी तरह से। तो प्रस्तुत पंक्तियों में स्पष्टीकरण देखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में शुभरन के तीन अर्थ हैं। शुभरन कवि के लिए है, व्यभिचारी के लिए है, चोर के लिए है। कवि के लिए सुबरन का अर्थ है सुंदर अक्षर, व्यभिचारी के लिए है सुंदर स्त्री और चोर के लिए है स्वर्ण। ठीक, सुबरन के तीन अर्थ, कवि के लिए सुंदर अक्षर, व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री, चोर के लिए स्वर्ण। तो आगे आप क्या लिखेंगे, ठीक है, ये सुंदर अक्षर, सुंदर स्त्री और स्वर्ण, ये चोर, व्यभिचारी और कवि के लिए है। तो अतः क्या लिखेंगे स्पष्टीकरण में, अतः यहाँ सुबरन शब्द एक ही है परंतु उसके भिन्न भिन्न अर्थ निकल रहे हैं। अतः यहाँ पे श्लेष अलंकार है, यहाँ पे सुबरन एक ही शब्द है परंतु उसके भिन्न भिन्न अर्थात तीन अर्थ निकल रहे हैं, अतः यहाँ पे श्लेष अलंकार। तो I hope आपको श्लेष अलंकार की परिभाषा समझ में आई, उदाहरण समझ में आया, स्पष्टीकरण समझ में आया। तो प्लीज वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.